हैं और लोगों को आपकी बातों में रुचि भी है, तो मैं जरूर चाहूंगा कि आज बहुत बड़ी मात्रा में जब लोग सुन रहे हैं तो ईट लोकल के पीछे आप क्या कहना चाहती हैं?
ईट लोकल के पीछे मैं वही कहना चाहती हूँ जो आपने अब भी कहा कि हमारे यहाँ हमेशा कहा गया है कि सर्वजन सुखाय सर्वजन हिताय। तो जब हम लोकल खाएंगे तो हर कोई अलग-अलग खाता है, तो उनके यहाँ का जो खाना है उनके रीजन के हिसाब से जो वहाँ पर बनता है वही लोग खाते, अगर खाएंगे तो वहाँ के फार्मर्स के लिए या वहाँ के लोकल इकोनॉमी के लिए भी अच्छा है और ओवरऑल अर्थ के इकोलॉजी के लिए भी अच्छा है और हमारे हेल्थ के लिए तो अच्छा है ही। और ये नहीं होना चाहिए कि जब तक के कोई हैशटैग में हमारे ही खाने को हमारे सोशल मीडिया पर नहीं दिखाता तब तक हम हम लोग उसकी वैल्यू नहीं करते। जैसे कि घी को देख लीजिए आप, घी by the way PM sir अभी आजकल यूएस में सबसे गूगल्ड वर्ड है how to से ghee, you know that's the most googled word. और हम लोग पहले जैसे हल्दी दूध नहीं पी रहे थे, लेकिन अभी जैसे ही उसको कोई टर्मरिक लाते कहता है या गोल्डन मिल्क तो हम पीने लगते हैं। इसीलिए आपका ये जो, ये जो इनिशिएटिव है वोकल फॉर लोकल, वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि फिर हम हमारे ही भाषा में हमारे ही खाने को और उसके वैल्यू को पहचानेंगे।
देखिए रुजुता जी, मैं कोरोना के माहौल के कारण मैं मेरी माँ से कोशिश करता हूँ हफ्ते में एक दो बार बात हो जाए, और जब भी मैं माँ से बात करता हूँ तो तुरंत वो मुझे पूछती है कि बेटा तू हल्दी लेता है कि नहीं लेता है। वो तुरंत तुरंत मुझे पूछती है हल्दी लेता है कि नहीं लेता है।
वेरी गुड।
<laughs> तो आपकी बात सही है।
गुड। तो
अच्छा, आपका जो फिटनेस का मंत्र है, और मैं समझता हूं ये मैसेज बड़ी ताकत रखता है। आप कहती है don't lose health, lose weight. जरा समझाइए क्या कहना चाहती हैं आप?
मुझे यही लगता है कि हम बहुत बार वज़न कम करने के अ, कोशिश में हेल्थ गवा देते हैं, रात की नींद गवा देते हैं, दिन का चैन चला जाता है और इश्क विश्क भी नहीं हुआ होता, बस डाइट पे रहते हैं। तो अ, मुझे यही लगता है कि लोगों को ऐसी कोई भी चीज़ नहीं करनी चाहिए जिससे रातों की नींद और दिन का चैन हराम हो जाए। जस्ट नॉर्मल खाना जो हमारे घर पर बनता है, रोटी, सब्जी, दाल, चावल, पोहा, उपमा, नून चाय जैसे कश्मीर में पिया जाता है, हर एक रीजन की हमारे यहाँ पर स्पेशलिटी है। तो अगर घर का खाएंगे, पैकेट में से कम खाएंगे, और अभी ट्वेंटी ट्वेंटी भी चल रहा है, तो मेरे हिसाब से अगर हमारे जो पुरुष वर्ग है वो भी अगर हमारे साथ, महिलाओं के साथ घर पर हमारे किचन्स में काम करेंगे तो हम लोग पैकेट में से कम खाएंगे, अपने ही किचन से ज़्यादा खाएंगे, तो सेहत ऐसी ही बनी रहेगी। डिफ़ॉल्ट में हम लोग अच्छी सेहत बना पाएंगे। तो
लेकिन रुजुता जी, एक तरफ फिटनेस, एक तरफ डाइटिंग, सारा माहौल ऐसा बना हुआ है, उस समय अगर आप ईट मोर वाली बात करती हैं।
देखिए, आपकी माँ जी जब आपको ये पूछती है कि आपने हल्दी ली कि नहीं, तभी आपको आपको उन्होंने और एक सीख दी होगी जो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि ये हंड्रेड परसेंट आप दोनों में ये बात हुई होगी। शायद जब आप छोटे होंगे आपने मे बी दो तीन चपाती खा ली होगी और आपने कहा होगा आज मैंने तीन चपातियाँ खा ली, तो आपने माँ ने आपको बोला होगा कि कभी गिनते नहीं है कि कितना खाया है, बस उतना ही खाओ जितना ज़रूरी है, और जो खाते हो वो आराम से चबा चबा के खाओ। आज ये विजडम कनाडा फूड गाइड में 2019 में साइंटिफिक विजडम आ गया, लेकिन हमारे घरों में हमारी माँ, हमारी दादी, हमारी नानी जो हमको प्यार से कह देती है या डांट के कह देती है, उसमें साइंस छुपा हुआ है, ये हम कभी-कभी भूल जाते हैं। तो आ,
आ, आपकी बात सही है। और कितना खाएं उसके बजाय कैसे खाएं और कैसा खाएं, इसका महत्व बहुत है। और मेरी अपनी भी एक रेसिपी है,
बताइए।
ये मेरी अपना इनोवेशन है, ऐसा मेरा क्लेम नहीं है, लेकिन मैं ये जो ड्रमस्टिक है मोरिंगा, ये न्यूट्रिशन की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, ऐसा मैं सुनता रहा हूँ। तो फिर मैं खुद उसके परोठे बनाता था और मैं उसके परोठे <laughs> खाता था, और मेरे सप्ताह में एक दो बार आज भी मैं इसका उपयोग करता हूँ। और आज मुझे लगा है, और आपने हैशटैग की चर्चा की है, तो मैं भी मेरी।